मुख्यमंतरी मनोहरलाल के जन अश्रवाद यात्रा आठमें दिन गुरुग्राम से शुरू होकर बढ़खल एनाइटी फरीदाबाद के मांगर चौक पहुँची यात्रा में हिसा लेने के लिए भारी संख्या में जन समूह उमड पड़ा लोगों ने जगे जगे गरम जोश की संयुक्त बैठक का आयोजन किया गया इस बैठक में जेज़िपी नेता दुश्यंद चोटाला और बसपा नेताओं ने मिलकर कारेकरताओं को संबोधित किया जेज़िपी नेता दुश्यंद चोटाला ने बताया कि प्रदेश की सभी 22 जिलों में इस तरह की संयुक्त ब प्रदेश में देखने को मिला हर्ताल को लेकर अलगलत जगहों पर करमचारियों ने सरकार की खिलाफ धरना पर दर्शन किया और जम करना रिवाजी की सरकार पर वादा खिलाफी का आरूप लगाते हुए सरकार के शहरी इस्थानी निकाय विभाग और गिरामिल्ड शेत्र के करीब 42,000 सफाई करमचारी मंगलवार से तीन दिन के हरताल पर रहें हर्याना के पानीपत में प्रशासन के तरफ से रोजगार मेला लगाया गया जो बेरोजगार युवक युवतियों के लिए महस एक मजाग साबित हुआ सैक्णों के संख्या में युवक युदियां इस उमीद से इस मेले में पहुँचे थे कि शायद उन्हें इस मेले में रोजगार के कोई औसर मिले लेकिन ज्यादा तर युवा मेले से नराज होकर निकल पड़े युवाओं से उनके रिजुमे जमा तो करा लिया गया लेकिन जॉब नहीं मिली किसी को सिर्फ आश्वासन मिला तो किसी को मना कर दिया गया हत्या लूट और कई संगीन वारदातों को अंजाम देने वाले दिली के दो शार्प शूटर को जजजर पुलिस ने गिरफ़तार किया है गिरफ़तार किया गए बदमाश सोनू और इबराहिम का संबन्द गैंक्स्टर आश्रोक परधान के गैंक से बताया जा रहा है एस पी के मताबिक पुलिस के गिरफ़त में आये ये बदमाश बहादर गड़ में किसी संगीन वारदात को अंजाम देने की फराक में थे लेकिन पुलिस ने एक गुप्त सूचना की आधार पर समय रहते इन्हें धर्दबोचा जाटॉली हेली मंडी में लोगों ने जन स्वास्त विभाग पर अनुसूचित जाती के वार्ड के साथ भेथभाव करने का आरूप लगाया है वार्ड के लोगों ने एस डिम को ग्यापन सौप कर दोशित पानी की हो रही सप्लाई के जल ठीक करने के माग की है लोगों का कहना है कि जाटॉली मंडी में जन स्वास्त विभाग ने पूरी नगर पालिका में पानी की पाइपलाई डाल दी है लेकिन अनुसूची जाती के शेतर में कोई पाइपलाई नहीं डाली गई जिससे कि लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है हर्याना के टोहाना शेतर में एक यूविती के साथ शादी का जहासा देकर दुशकर्म करने का मामला सामने आया प्यूड़िता के मताबिक अमन दीप नाम के शख्स ने उसे प्यार और शादी का जहासा देकर उसके साथ कई बार दुशकर्म किया इस बात की शेकायत प्यूड़िता ने पुलिस में दी पुलिस ने आरोपी के खिलाफ विभिन धाराओं के तहत मामला दर्च कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी जिला सचीवाले पंचकुला की पार्किंग में आज रेट क्रॉस पंचकुला की तरफ से चापेमारी की कारवाई की गई कारवाई की दौरान खुलासा हुआ कि पर्ची काटने वाले करमचारी आवएद रूप से वसूली करने में लगे हुए थे पांच रुपे की पर्ची के जगे दस रुपे और दस रुपे की पर्ची के जगे बीस रुपे आवएद तरीखे से वसूली जा रहे थे CRPF की सिपाही भरती में फर्जिवारा साब ने आया है जिसका खुलासा सोनीपत के खेवडा कैम्प में फिजिकल टेस्ट के दौरा हुआ CRPF के आला धिकारियों ने शक के आधार पर चार युवकों को बकड़ कर पुलिस के हवाले कर दिया वहीं युवकों ने पुलिस के साबने खुबूला की लिखित परिक्षा में किसी और को बिठाया गया था और फिजिकल टेस्ट के लिए वो खुद आये हैं पानिपत में जन आवाज सुसाइटी के सदस्यों ने खाद आपूरती विभाग में हो रहे करोडों के घुटाले को लेकर प्रदर्शन किया इस दोरान प्रदर्शन कारियों ने विभाग के भरस्ट अधिकारियों के खिलाफ जम कर नरेबाजी भी की